तो कल कोई टूर्णामेंट क्यों नहीं हुआ, आज कौन सा टूर्णामेंट होगा और क्या BGIS पोस्पोन हो चुका है, क्या निव जारा है सब कुछ बताता हूँ सबसे पहले तो देख सकते हैं सिवाने दिस सर ने ये कल स्टोरी लगा दिया था मतलब यहाँ पे कल बहुत सरे प्लेयर्स ने रिक्वेस्ट किया था कि मंदे है तो टूर्णामेंट आफ रहे जिससे प्लेयर्स लोग रेस्ट कर सके सो यहाँ पे यह लोग कल आफ कर दिये थे इसकाई e-sports भी कल नहीं हुआ और जो वन गेम ही e-sports है वो भी नहीं हुआ सेड्यूल तो था लेकिन अब यहाँ पे प्लेयर्स तब खेले घीना ही था तो क्या ही पाइदा टूर्णामेट करवाने का बहुतस रहे टीमस नहीं खेलती इसलिए यहाँ पे कल क्ल कोई टूर्णामेंट नहीं हुआता तो आज सेम टूर्णामेंट कंटिनू होगा मतलब Sky eSports का अब 5 दिन का जो final होगा वो अब 4 दिन होगा आज और कल final day है तो standings वही जो उसके पहले था यहाँ पे देख सकते हो Global eSports टॉप पे है फिर यहाँ पे लीड बना के रखे है IQ 16 तो आज यहाँ पे matches continue होगा 12 PM पे ही Same जिसे यहाँ पे पहले हो रहा था और फिर उसके बाद यहाँ पे जो साम में 1K eSports था वो आज स्टार्ट हो जाएगा semi finals semi finals कल ही स्टार्ट होने वाला था लेकिन कल तो हुआ नहीं तो आज होगा और जो teams qualify की थी यहाँ पे standings देख सकते हो यह top 8 teams है So यह teams का आज से मैचेस चालू होगा लेकिन एक यहाँ पे problem यह है कि One Game eSports का अब semi finals कितना दिन चलेगा क्योंकि कल अगर स्टार्ट होता तो तीन दीन चलने वाला था अब कल तो हुआ नहीं So आज और कल तो चलेगा सायद यहाँ पे दो ही दिन का हो Well जब भी schedule यहाँ पे confirm हो जब मैं बता दूँगा अब यह तो आज होने वाला है यह fix है टाइमिंग वही साम में होगा 6 बीम पे YouTube पे enjoy कर सकते हो अब यहाँ पे और एक और चीज़ आप लोग मेरा WhatsApp चैनल फॉलो रख सकते हो जब भी यहाँ पे कल निउस आज मैं अपने वाट्सेट आज पे अब्डेट दे दिया था तो येस कल कुछ stories यहाँ पे लगाया गया था कुछ pages को थूरू और मुझे भी कुछ बंदों ने शेयर किया बोला कि भाई क्या ये सही है तो भाई कल April फूल था बहुत सारे लोग यहाँ पे समझ चुके थे लेकिन कुछ लोगों confusion हो रहा था भाई तो यहाँ बता दू ऐसा कुछ भी नहीं है ना ही पोस्पोंड हुआ है सेम जो schedule था वही होने वाला है मतलब 4th April से ही grind चालू होगा और येस यह registration को यहाँ पे थूड़ा extend किया गया था चुकि 7 April तक चल रहा है तो आपनों चाहो तो यह registration कर सकते हो और 8 April से in-game qualifiers जो classic होता है वो matches चालू हो जाएगा तो येस अभी कोई schedule बलब कोई BGIS पोस्पोर्ड नहीं होने वाला है तो वैसा कोई news पे ध्यान मत दो बस यहाँ पे अपरिल फूल कल बनाया गया था तो यह होगा यह tournament details है चलो मिलते अगले वीडियो में like और subscribe करके जाना